11 कार्तिक की मूवी सत्य प्रेम की कथा का ट्रेलर आज रिलीज हो गया है एक्जाटली 11 बच के 11 मिनिट पर साजित नादियाडवाला ने 11 बच के 11 मिनिट याने एंजिल नंबर का इस्तमाल करा है इस ट्रेलर को अपलोड करने के लिए ताकि किस्मत का और एंजिल्स का साथ इस मूवी को मिले ऐसा क्यों भाई आपके लीड अक्टर कार्तिकारियन की पिछली मूवी शहधादा बुरी तरीके से पिट जो गई थी तो आब आपको किस्मत का सहराज तो लेना पड़ेगा इस मूवी के रेलर आने के पहले ये मूवी एक तरीके से कॉन्ट्रोवर्सी में फस गई थी क्योंकि इस मूवी का नाम पहले रखा गया था सत्य नारायन की कथा religious point of view से इस मूवी ने कहीं लोगों के emotions को hurt किया और लोगों के दबाओं में इस मूवी का नाम चेंज करके सत्य प्रेम की कथा रखा गया खेल ट्रेलर बहुत अच्छा है क्यारा और कार्तिक की chemistry भुल भुलाया टू की तरह इसके अंदर भी बहुत कमाल लग रही है first glance में जब मैंने इस ट्रेलर को देखा तो मुझे ऐसा लगा कि क्यारा कार्तिक की इस मूवी के अंदर शुरुवात में एक प्यारी सी love story डेवलप होती है बाद में दोनों की शादी हो जाती है और शादी के बाद complications आते है लेकिन एक दो भार ध्यान से देखने पर ये लगा कि दिखाया कुछ इस तरीके से गया कि क्यारा और कार्तिक की शादी हो रही है मूवी में fun भी है, emotion भी है, drama भी है याने typical Bollywood टाइप की मूवी है लेकिन फिर भी क्यारा कार्तिक की chemistry's मूवी के अदर अच्छी लग रही है जो इस मूवी की USP बनेगी इस मूवी के डिरेक्टर है समीर विधवन जिनोंने अभी तक regional language में मूवी बनाई है क्योंकि satellite, OTT, music rights वगेरा sale कर दिये जाएंगे और अगर ये movie theater में आके 57 करोड का business भी कर लेगी तो ये movie flop नहीं कहलाएगी, average movie होगी तो good choice कार्तिक एंड क्यारा, आप young generation के नए actors हो और अगर आप इस तरीके से लगातार average semi hit या super hit movies दोगे तो आपका career बहुत उचा जाएगा